धर्मेंद कुमार अपने YouTube चैनल DK Tecno52 में आपका स्वागत करते हैं दोस्तों और आसा करते हैं कि आप स्वस्त और मस्त होंगे दोस्तों आज मेरा वीडियो का जो content है वहाँ Facebook पेज और Facebook प्रोफाइल से related है आप Facebook पेज या Facebook प्रोफाइल चलाते हैं दोस्तों तो आप उसमें कुछ ऐसा मतलब कि वीडियो या रिल्स डाल देते हैं जो कि YouTube कम्यूटी गाइडलाइन को फॉलो नहीं करता है जो दोस्तों इसलिए वह YouTube के तरफ से आपके पास फ्लैगेट कंटेंट का option आ जाता है या आने का मतलब दोस्तों इसे हलका में न ले या फ्लैगेट कंटेंट आपका आ गया है option दोस्तों तो आपका वीडियो या रिल कभी भी वाइरल नहीं होगा दोस्तों सिवाए 10-20 भीज के तो इसका निदान कैसे है किस तरह से हम इसको फ्लैगेट कंटेंट को हटा सकते हैं दोस्तों चलिए हम वीडियो को सुरू करते हैं बिटर सौंड अनंद लेना चाहते हैं तो headphone, earphone का इस्तिमाल कर लें दोस्तों आप अपना facebook page या facebook profile खोल लेंगे दोस्तों उपर three line का option है एक logo नया update आया है double logo दे रहा है दोस्तों यहां आप right side में देख सकते हैं उपर में message के नीचे आपका logo है उसी को three line कहते हैं दोस्तों उस पर आपको click कर देना है कुछ इस तरह का interface खुल के आपके सामने आ जाएगा दोस्तों अब आपको क्या करना है scroll down करके नीचे आ जाना है दोस्तों नीचे आप आएंगे तो help and support का option आएगा then उसके just नीचे setting and privacy का option लिखा रहेगा दोस्तों उस पर आपको click कर देना है अब यहां देखे tools के नीचे आपको दीख रहा है कि profile recommendation का option आ गया है दोस्तों इसी पर आपको click कर देना है जैसे आप profile recommendation का option आ जाता है दोस्तों यहां देखिए flagged content के नीचे manage content का option आ गया है दोस्तों हम इसका interaction आपको बता देते हैं दोस्तों यह community guideline को follow नहीं करता है जैसे आप कोई video upload किये ह दोस्तों उसमें कोई अस्तर सस्तर दिखाया गया है या खोन-खचर का बात बताए हैं या किडस मतलब कि sexual content आप बना दिये हैं दोस्तों बच्चों के साथ कुछ गडबरेशन कर दिये हैं दोस्तों या फिर किसी के comments को आपने उल्टा-पुल्टा एविजच गाली दे दिये ह इस कारणे community guideline को follow नहीं करता है इसलिए Facebook आपके content पे flagged content का option दे देता है दोस्तों जब तक आप इसको हटाएंगे नहीं आपका content suppose viral नहीं होगा दोस्तों या तो video हो चाहे reals हो चाहे story हो और कुछ भी हो आपका viral नहीं होगा सिवाए 10-20 भ्यूज ही आएंगे दोस्तों अब आ manage content पे आपको click कर देना है दोस्तों manage content पे आप click करेंगे यहां देखे post we want recommended इसके बाद the delete the post लिख रहा है दोस्तों यहां आपका logo आएगा इसा पर आपको click कर देना है सबसे नीचे में दोस्तों नीचे में अप्सन आ रहा है दोस्तों इस पोस्ट में एगिनेस्ट और गाइड लाइनस आप सजेशन कांटेंट मतलब की जो facebook का मतलबiter गाइड लाइन है उसको आपने वाइलट कीया है दोस्तों और उसको फालो नहीं किया है जिसके चलते आपको यह आ गया है दोस्तों आपको घब्लानी क्या आओ सकता नहीं है नीचे ब्लू कलर में आपको दीख रहा है टैक एक्षन इस पे आपको क्लिक कर देना है जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे दोस्तों यह देखिए मैंने एक महादेव का वीडियो डाला था दोस्तों अब इसमें पता नहीं क्या मतलब फेस्बुक का गाइड दोस्तों यह देखिए भगवान का फोटो है संकर भगवान महादेव का महाकाल का और इस पर यूटूब ने फ्लैगेट कंटेंट दे दिया है दोस्तों उसकी माया वहीं ही जाने क्योंकि प्रभु की माया जैसे प्रभु जानते हैं वह ऐसे फेस्बुक की माया फेस्बु करेंगे दोस्तों जितना भी options है देखे सब नीचे down में जा रहा है दोस्तों इसका मतलब यहां हुआ कि हमें last तक इसे delete करना ही पड़ेगा दोस्तों अब आपको क्या करना है पुना आपको tag action पे click कर देना है जैसे आप tag action पे click करेंगे दोस्तों आपको delete post का option आ जाएगा क्या आप share है तो हम तो share ही हैं भाई क्योंकि परिशान है तो आपको cancel नहीं करना है देन आपको delete कर देना है दोस्तों जैसे आप delete करेंगे आप पुना फिर आ जाएंगे दोस्तों flagate content के option पर यहां देखे अभी भी हटा नहीं है अब आपको क्या करना है अंगुठे से एक वर swipe down करके refresh करने लना है पेज को दोस्तों चलिए हम इसको refresh कर लेते हैं देखे मैंने refresh कर लिया है recommended का आ गया है content is recommendable हो गया है दोस्तों right now कचीन लग गया है दोस्तों तो इसी तरह से आप अपने flagate content को हटा सकते हैं दोस्तों कोई tension लेनी की बात नहीं है आप देखें कितन लाइक कर दें मीठा सा प्यारा सा comment कर दें दोस्तों और यदि किसी कोई video आपको चाहिए दोस्तों तो आप हमें comment section में comment करें दोस्तों और इसके बाद यदि आपका हट गया होगा तो भी comment करें दोस्तों यदि आपका flagate content का problem matter कर रहे हैं दोस्तों जेल रहे हैं यदि आपक वीडियो में तब तक आप अपना ख्याल रखना दोस्तों धन्यवाद